बच्चों, आज हम लोग पाठ तीन भारत का धरातल के बारे में पढ़ेंगे। तो पढ़ने से पहले आपको कुछ पिक्चर्स दिख रही होंगी, तो उनको आप ध्यान से देखिए। पहली ये पिक्चर है, ये देखिए दिख रहा है, यहाँ लिखा है हिमालय क्षेत्र, इसमें लिखा है मैदान क्षेत्र। हिमालय क्षेत्र मतलब हिमालय पर्वत की चोटियों के दिखाई गई है। मैदान क्षेत्र बिल्कुल प्लेन ये मैदान दिखाया गया है। दो ये पिक्चर है, ये समुद्र तट दिखाया गया है, ये रेगिस्तान जहाँ बालू ही बालू होती है, और ये टापू या द्वीप ये दिखाया गया है, और ये पठार। पठार क्या होता है? पठार कभी बहुत पुराने समय में पहाड़ रहे होते हैं और वो घिस घिस कर घिस घिस कर उनमें पहाड़ की तरह ऊपर नोक नहीं रहती है, वो घिस जाता है, ऐसे कट गया मान लो तो ऐसे हो गया, ऐसे है ना, ऐसे पठार रह जाते हैं, उबड़ खाबड़ हो जाते हैं, तो उनको कहते हैं पठार। तो इसका मतलब जो धरातल है हमारा पृथ्वी का, वो इस तरीके से हो सकता है। रेगिस्तान हो सकता है, समुद्र तट हो सकता है, पठार हो सकता है, टापू हो सकता है, समतल मैदान हो सकता है, पहाड़ियाँ हो सकती हैं। तो ये देखिए धरातल किसे कहते हैं? पृथ्वी के ऊपरी तल या सतह को धरातल कहते हैं, या कहीं समतल, कहीं उबड़ खाबड़, कहीं टीलेदार और पथरीला है। मतलब धरातल कैसा भी हो सकता है, समतल हो सकता है, है ना। अब समतल मतलब एकदम बराबर। पहाड़ हो सकता है, समुद्र तट हो सकता है, पठार हो सकता है, टापू हो सकता है। अब इसी के आधार पर देखते हैं भारत के धरातल को कितने भागों में बांटा गया है। तो ये नक्शा दिख रहा है आपको, ये मैप, इसमें दिखाया गया भारत के धरातल को मुख्यतः पांच भागों में बांटा गया। कितने? पांच भागों में बांटा गया है। तो चित्र में साफ साफ देखेंगे हम लोग कहाँ कहाँ है। ये देखिए ऊपर दिखा रहे हैं पर्वतीय भाग, उत्तर का पर्वतीय भाग ये दिखा रहा है यहाँ पे। ये ये पर्वतीय भाग दिखा रहा है, उत्तर का पर्वतीय भाग, और यहाँ पर भी ये दिखा रहा है ये। तो ये भारत में ये ये पर्वतीय भाग है भारत का, जो ये रेड रेड दिखा रहा है ये भारत का नंबर एक पर्वतीय भाग है। और ये नंबर दो मैदानी भाग, ये ये पूरा मैदानी भाग दिख रहा है, ये पूरा ये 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 देखिए ये मैदानी भाग है नंबर दो, ये मैदानी भाग है। फिर नंबर तीन ये वाला मरुस्थलीय भाग है, थार का मरुस्थल, ये राजस्थान पड़ता है, इसका वहाँ पे बलुई मिट्टी होगी, बालू बालू होगी, ये थार। तीन हो गए। फिर देखिए नंबर चार ये पठारी भाग है, ये भारत का पठारी भाग है, जहाँ कभी ऊँचे पर्वत रहे होंगे वो घिस घिस के अब उबड़ खाबड़ पठार रह गए, पर्वत रह गए। ये पठारी भाग है। और नंबर पाँच, ये किनारे किनारे समुद्र तटीय भाग है, है ना, उसमें ये द्वीप भी हैं, ये द्वीप भी हैं। तो टोटल पाँच भाग हो गए। तो आपने देखे भारत के धरातल को मुख्यतः पाँच भागों में बांटा गया है, है ना। ऊपर पहाड़ी नंबर एक पहाड़ी भाग, नंबर दो मैदानी भाग, थार का मरुस्थल, पठारी भाग और समुद्र तटीय भाग और द्वीप। तो आज हम लोग पहला उत्तर का पर्वतीय भाग के बारे में पढ़ेंगे। पहला है ना पर्वतीय भाग, तो उसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे उत्तर का पर्वतीय भाग। तो एक एक भाग पढ़ेंगे। पहले आज उत्तर का पर्वतीय भाग, जहाँ पर आपको बड़ी बड़ी जब जाएँगे उस पर्वतीय भाग में, ये जो उत्तर का पर्वतीय भाग है, यहाँ पे मैप में दिख रहा है, ये ये इधर भी है यहाँ पे, है ना, यहाँ पे नागालैंड, मणिपुर, इधर इधर यहाँ पे, यहाँ पे नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ये सब है ना प्रदेश। और यहाँ पे इधर जम्मू कश्मीर, यहाँ पे जम्मू कश्मीर है, है ना, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश इधर है। तो इसके बारे में पढ़ते हैं हम लोग। उत्तर के पर्वतीय भाग को हिमालय की पर्वतमाला भी कहते हैं। मानचित्र देकर इसका फैलाव लिखो, या पश्चिम में, पश्चिम में किस राज्य से किस राज्य तक तलवार की तरह फैला हुआ है। तो देखिए ये पश्चिम में आपका जो है ऊपर, ये पश्चिम में जम्मू कश्मीर, ऊपर जम्मू कश्मीर है ना, तो ये जम्मू कश्मीर से लेकर पूर्व में अरुणाचल तक है ना, अरुणाचल प्रदेश तक फैला हुआ है। और हिमालय की जो चोटियाँ हैं वो साल भर बर्फ़ से ढकी रहती हैं, और वो बर्फ़ से ढकी रहने के कारण इसमें क्या है, यहाँ पे हिमनद या ग्लेशियर बन जाते हैं, जिनको कहते हैं हिमनद या ग्लेशियर। हिमनद से मतलब समझ रहे हो आप, हिम मतलब बर्फ़, नद मतलब नदी, है ना, ग्लेशियर वही मतलब बहुत बड़े बड़े मैदान हैं बर्फ़ के पाए जाते हैं, जो साल भर पिघलते रहते हैं और उनसे नदियाँ निकलती रहती हैं। पानी नदियाँ, पानी नदियों में हमेशा आता रहता है, जैसे गंगा, यमुना, ये सब। गंगा कहाँ से निकली है? गंगोत्री से। और यमुना कहाँ से निकली है? यमुनोत्री से। जो ग्लेशियर हैं बड़े बड़े कहाँ हैं? ये उत्तराखंड में उस ऊपर स्थित है। अब देखते हैं कि हिमालय बना कैसे आखिर, है ना। तो हिमालय बना कैसे, ये देखिए आप लोग। तो जहाँ आज हिमालय है वहाँ पहले कभी क्या था, एक टेथिस सागर था, एक सागर था। जहाँ आज अब ये ऊँचा ऊँचा हिमालय देख रहे हैं, ऐसे ऐसे पहाड़, वहाँ ये सब कुछ नहीं था, वहाँ था एक सागर।
सागर था वहाँ, उसमें क्या था? सब पानी भरा हुआ था। सागर में सब पानी भरा हुआ था। और इसके दोनों तरफ, एक तरफ था उत्तर में अंगारा और दक्षिण में गोंडवाना। मतलब उत्तर इधर हुआ ना, उत्तर इधर क्या था? अंगारा लैंड, और इधर दक्षिण में क्या थी? गोंडवाना लैंड। ठीक, ये पथरीली थी, ये काहे की थी? पथरीली चट्टानों की जो है पूरी चट्टानें थी, और बीच में ये समुद्र था। और समुद्र इधर से सब कहीं से मिट्टी बह बह के पानी के साथ जब बारिश होती थी इसमें समुद्र में जमा होती रहती थी। एक पूरा समुद्र में जमा होता रहता था, खूब बड़ा समुद्र था टेथिस सागर। तो हुआ क्या, ये दोनों चट्टानें खिसकनी शुरू हुई। किधर? ये जो इधर वाली है इधर खिसकनी शुरू हुई और इधर वाली इधर खिसकनी शुरू हुई। तो ये बीच में जो ये पत, जो ये बीच में था, ये इसको प्रेस किया तो ये ऊपर उठ गया। ऊपर उठ के यहाँ पे क्या बन गए? पहाड़। ये पहाड़ जैसे बन गए, दोनों तरफ से प्रेस करने से पहाड़ बन गया। तो ये यही बन गया पूरा हिमालय। तो आपको पता लगा कौन कौन थी? दो, अंगारा और गोंडवाना लैंड। चट्टाने थी ये अंगारा और गोंडवाना, बीच में समुद्र, इधर अंगारा और इधर ये क्या थी, इधर वाली अंगारा और इधर वाली नीचे वाली गोंडवाना। ये अंगारा और ये गोंडवाना। ये देखो यहाँ पे दिखाया भी है कि बीच में ये ये यहाँ पे इस चित्र में दिखाया है, यहाँ इस चित्र में देखिए दिखाया हुआ है कि ये बीच में समुद्र है, पानी भरा हुआ था और उसके ऊपर ये मिट्टी, ये सब, ये समुद्र था बीच में। इधर इधर ये चट्ट चट्टाने थी, इधर चट्टाने थी, दोनों इधर को खिसकी, एक इधर को खिसकी, ये इधर। तो ये बीच में जो ये पानी भरा हुआ था कीचड़ सहित, वो ऊपर को उठने लगा। जब ये दबाएंगे तो ये ऊपर उठने लगा, इसी से ये पहाड़ बन गया। ऐसे बना हमारा हिमालय, है ना। तो हिमालय को हमारे देश का क्या पहरेदार भी कहा जाता है। जब हिमालय बन गया, हमारा देश जो भारत है, उसके जो भारत है हमारा इस भारत देश, उसके ऊपर की तरफ ऐसे हिमालय है, है ना। तो हमारा देश यहीं पे है, इधर ये हमारा देश है ऐसे करके, है ना। तो यहाँ पे ऐसे हिमालय है, तो इधर से कोई इधर आ नहीं सकता।
है ना। तो हमें ये बाह्य आक्रमणों से बचाता था। और इधर खूब, इधर का एरिया ठंडा है तो इधर से जो हवाएँ आती हैं ठंडी ठंडी, उनसे भी ये हमको बचाता है ठंडक से। और यहाँ जो समुद्र से पानी लेकर हवाएँ उठती हैं, मानसूनी हवाएँ जो अंदर को जाती हैं ऐसे, तो ये पर्वत जो है यहाँ पे उनको आगे नहीं जाने देता है, आगे नहीं जाने देता, यहीं रोक लेता। तो फिर क्या होता है उससे, यहाँ पे हमारे देश में ही वो पानी बरसा देती है मानसूनी हवाएँ, जिससे हमारे देश में पानी की कमी नहीं होती और खेती अच्छी होती है। तो लेकिन हम इन पहाड़ों के बीच से दूसरे देश तक जाते कैसे हैं? तो उसके लिए इसमें बीच बीच में क्या है, दर्रा है, दर्रा पाए जाते हैं ये, है ना। इसमें कहीं कहीं पहाड़ में बीच में दर्रे हैं जिससे होकर लोग जाते हैं, लेकिन सर्दियों में उनमें बर्फ़ जम जाती है, तब जा हम लोग आ जा नहीं सकते हैं। और हिमालय जो है, हिमालय में लद्दाख और अरुणाचल में हिमालय में एरिया में एक याक नामक पशु पाया जाता है जिससे सामान ढोते हैं, वो जो पहाड़ों में रह सकता है आराम से। हिमालय के पश्चिमी भाग में क्या है, एवरेस्ट, कंचनजंगा, नंदा देवी, ये सबसे ऊंची चोटियां हैं, जिसमें से आप जानते हो एवरेस्ट जो है दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है जो नेपाल में है। ये किसकी है, हिमालय की है। गंगा और यमुना ग्लेशियर से निकलती है, जिन्हें ये गंगोत्री और यमुनोत्री कहते हैं। फिर देखिए हिमालय क्षेत्र में वन जीवों की सुरक्षा एवं विकास के लिए कार्बेट नेशनल पार्क कहाँ है, उत्तराखंड में। और काजीरंगा कहाँ है, असम में। काजीरंगा फेमस है गैंडे के लिए और कार्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में है। तो हिमालय जब इतना ऊंचा था बना, ये यहाँ पे टेथिस सागर था, जब उससे हिमालय बन गया, बहुत ऊंचा हो गया, उस पर खूब बर्फ़ भी जमने लगी। तो इस पे सबसे पहले मालूम आपको कौन चढ़ा था? तो ये फोटो आप देख रहे हैं, यहाँ पे ये फोटो दिखाई दे रही है आपको, ये तेंजिंग और हिलेरी, ये तेंजिंग है और ये हिलेरी है, जो हिमालय की चोटी जो सबसे ऊंची है माउंट एवरेस्ट, उस पर सबसे पहले ये लोग चढ़े थे, इसलिए दुनिया में सब लोग इनको जानते हैं, सबसे पहले यही लोग चढ़े थे। और माउंट जो एवरेस्ट है उसकी ऊंचाई है 8850 मीटर, है ना। इस पर चढ़ना बहुत ही कठिन है, आसानी से कोई नहीं चढ़ सकता, जो बहुत प्रैक्टिस करता है और जो है पूरा शरीर से स्वस्थ आदमी होगा वही चढ़ पाएगा। उसके बाद कई लोगों ने चढ़ा, उस पर चढ़ाई की। और हमारे देश की जो सबसे पहली औरत थी जो इस पर चढ़ी, उनका नाम था बछेंद्री पाल, है ना, जो उत्तराखंड में रहती हैं और लोगों को अभी भी ट्रेनिंग देती हैं।
तो बच्चों, अब कल आगे का पाठ पढ़ेंगे। ये पाठ तो उत्तर का पर्वतीय भाग यहीं पर समाप्त होता है।